Hi Everyone, Welcome to my YouTube Channel, मैं हूँ पूजा लूत्रा और आज मैं आपके साथ शियर कर रही हूँ पटैटो जूस टोनर बनाने का तरीका, ये टोनर गर्मियों में आपकी स्किन को टैन से बचाएगा, अगर टैन है तो उसको दूर करेगा, अनिवन स्किन टोन को इवन आउट करेगा, रंग निखारेगा, डाक स्पोर्ट्स और पिग्मेंटेशन को रिड्यूस करेगा, और साथ ही साथ आपके पोर्स को भी टाइटन करेगा, तो चलिए जानते हैं कैसे बनाना है ये पटैटो जूस टोनर और कैसे इसे यूस करना है, इस पटैटो जूस टोनर को बनाने के लिए आ आलू के पेस्ट को चान कर इसका जूस आपको एक्स्ट्रैक्ट कर लेना है दोस्तों आलू में विटामिन A, विटामिन C और विटामिन B होते हैं और पटेटो नैचरल स्किन ब्लीचिंग एजिन्ट है स्किन ब्लैमिश को डार्क स्पोर्ट को डार्क सर्कल्स को अनिवन स्किन टोन को यह दूर करता है और स्किन की इंफ्लमेशन को दूर करता है स्किन को सॉफ्ट बनाता है और नैचरल ग्लो भी देता है तो यह देखिए हमारा पटेटो जूस रेडी है अब हमें इसमें आड़ अब आपको इसमें और आझे फूर्ब करना है तो यह डैयसा और पॉरी memos इसको आप चार से फांक दिन के लिए रेफ्रिजूरेटर में store करके रख सकते हैं अब मैं आपको बताती हूं इसे कैसे यूज करना है आप फेस को वाश करने के बाद cotton ball को इस toner में डिप करें और इसे अपने फेस पर cotton ball की help से अपलाए करें या फिर आप इस इस टोनर को spray bottle में डाल कर फ्रिज में रख दीजिए और जब यूज करना हो तो इसे आप अपने चहरे पर इस तरहां से स्प्रे कीजिए और चहरे पर ही सुखने दीजिए आपकी स्किन हो जाएगी एकदम फ्रेश दिन में दो से तीन बार इस तोनर को आप यूज कर सकते हैं बहुत ही अच्छे रिजर्ट्स मिलेंगे तो आप ही जरूर बनाएए यह पटैटो जूस पेशिल टोनर कैसा लगा मुझे जरूर कमेंट करके बताएए लाइक के बटन पर जरूर हिट कीजेगा मेरे चैनल को अगर अभी तक नहीं किया है तो अभी कर लीजे मैं आपसे मिलूंगे एक और अच्छे से ब्यूटी टिप या फिर हेल्ट टिप के साथ तब तक के लिए टेक केर अफ यरसेल्फ बाबाई